आपने कभी सुना है कि आपके एक्स बॉइफरेंड की जो गिल्फरेंड है वो आपकी बेस्फरेंड हो अरे आप तो कन्फ्यूज हो गएं कन्फ्यूज मत हुईए हम समझाते हैं दरसल आज कैटरीना कैफ अपना 35 वा बर्दे सेलिब्रेट कर रही हैं और इस मौके पर जिनोंने कैट का दिल तोड़ा था यानी एक्स बॉइफरेंड रनबीर कपूर की लफ गल आलिया भट ने कैटरीना को दिया है स्पेशल गिफ आलिया भट और कैटरीना कैफ बॉलिवूड में बीफफ माने जाते हैं लेकिन जैसे ही आलिया और रनबीर के इश्क के चर्चे फिल्मी गल्यारों में गुजरने लगे तो खबरे आई कि इस रिष्टे से आलिया की बेस फ्रेंड और रनबीर की एक्स गल्फ्रेंड बेहत नाराज हैं लेकिन केतरीना कक्ष के बर्देश पर आल्या के इस इंस्टिग्राम पोस्ट से ये बात सावित हो गई है ये सारी बाते अफ़वाए हैं। जिसमें कैटरीना के साथ मस्ती भरे फोटो शेयर करते हुए आलिया ने लिखा हैपियस बर्दे कैटरीना साफ है कि इनके बीच दोस्ती में कोई खटास नहीं आई है लेगन इसे आलिया भट को बर्फी बॉई की फैमिली की तरह से साइड अफेक्स जरूर देखने को मिलेंगे क्योंकि नीतु कपूर की वज़े से ही रनबीर और कैटरीना का ब्रेक अप हुआ था और आलिया भट को जहां नीतु सिंग पसंद करती है उन्हें पसंद आई गया नहीं ये तो वक्त बताएगा फिलाल आपको बता दे कि क्योटरीना कैफ अपने फिल्म ठग्स ओग इंदुस्तान से ब्रेक लेकर अपनी फैमिली के साथ अपने बर्दे सेलिबरेशन में बिज़ी है तो वहीं रनबीर और आलिया अपने फिर्म ब्रमास के शुटिंग को लेकर बेहत जादा बिज़ी चल रहे हैं बॉलिवुड की तबाम खबरों के लिए देखते रहे हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें आपने कभी सुना है कि आपके एक्स बॉइफरेंड की जो गर्ल्फरेंड है वो आपकी बेस्फरेंड हो अरे आप तो कन्फ्यूज हो गएं कन्फ्यूज मत हुई है हम समझाते हैं दरसन आज कैटरीना कैफ अपना 35 वा बर्दे सेलिब्रेट कर रही हैं और इस मौके पर जिन्होंने कैट का दिल तोड़ा था यानि एक्स बॉइफरेंड रनबीर कपूर की लफ गर्ल आलिया भट ने कैटरीना को दिया है स्पेशल गिफ्ट आलिया भट और कैटरीना कैफ बॉलिवूड में बीफफ माने जाते हैं लेकिन जैसा ही आलिया और रनबीर के इशक के चर्चे फिल्मी गल्यारों में गुजरने लगें तो खबरे आई कि इस रिष्टे से आलिया की बेस्प्रेंड और रनबीर की एक्स गल्फरेंड बेहत नाराज हैं लेकिन केट्रीना कैस के बर्दे पर आल्या के इस Instagram पोस्ट से ये बात सावित हो गई है ये सारी बाते अफ़ॉए हैं जिसमें केट्रीना के साथ मस्ती भरे फोटो शेर करते हुए आल्या ने लिखा हैपिस बर्दे केट्रीना साफ है कि इनके बीच दोस्ती में कोई खटास नहीं आई है लेगन इसे आलिया भट को बर्फी बॉई की फैमिली की तरह से साइड एफेक्स जरूर देखने को मिलेंगे क्यूंकि नीतु कपूर की वज़े से ही रनबीर और कैटरीना का ब्रेक अप हुआ था और आलिया भट को जहानीतु सिंग पसंद करती है उन्हें पसंद आई गया नहीं ये तो वक्त बताएगा फिलाल आपको बता दे कि क्याटरीना कैफ अपनी फिर्म ठग्स ओग इंदुस्तान से ब्रेक लेकर अपनी फैमली के साथ अपने बर्दे सेलिबरेशन में बिजी हैं तो वही रनबीर और आलिया अपने फिर्म ब्रमास के शुटिंग को लेकर बेहत जादा बिजी चल रहे हैं बॉलिवुड की तबाम खबरों के लिए देखते रहे हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें